हेलो नमस्कार दोस्तों, मैच मेकिंग सीरीज में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम मल्टीपल टेक्निक से और एक मैच मेकिंग करेंगे। ये मेरे पास मैच मेकिंग के लिए कुंडली आई थी, तो मैं उसको एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि मुझे इसमें कई सारे इस तरीके के पॉइंट मिले, तो इसका मैंने सोचा वीडियो बना लेता हूँ। तो मैं आपके सामने इसको प्रेजेंट कर रहा हूँ। इसमें कई सारी चीज़ें आपको सीखने के लिए मिलेंगी। शुरू से एंड तक आप इस वीडियो को देखिए। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट बातें हम यहाँ पर सीखेंगे। मैंने नेम गर्ल और बॉय दोनों का हाइड कर दिया है टू हाइड द आइडेंटिटी. तो यहाँ पर ये मैं बता देता हूँ, ये बॉय बॉय का बर्थ डेट है seventh of June ninety three, sixteen hundred hours Delhi. Time मुझे टेंटेटिव लग रहा है, एक्यूरेट नहीं है, तो आसपास ही टाइम दिया है इन्होंने। और ये गर्ल का है six November ninety four, seventeen hundred hour, Damoh MP. तो ये भी टाइम मुझे ऐसे ही लग रहा है, अप्रोक्सीमेट टाइम है, दोनों ही ये एक्यूरेट टाइम तो नहीं है। तो एनीवे जो भी इन्होंने टाइम दिया उसके बेसिस पर मैंने यहाँ पर कुंडलियों का मिलान करने की कोशिश की। ये दोनों का लग्न चार्ट है। तो जनरली हम Ashthakoota milan पहले करते हैं। तो Ashthakoota milan की करने से पहले मैंने यहाँ पर इनका Bhav Milan करने की कोशिश की है। तो सबसे पहले मैं Bhav Milan सिखाऊंगा। तो बहुत सारे कमेंट्स आएंगे कि इस भाव को उस भाव को क्यों नहीं मिलान किया। एक्चुअली क्या होता है, किसी भी चीज़ का कोई एंड नहीं होता। जब हम कोई भी काम करते हैं, हमें उन चीज़ों पर फोकस करना है जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आप कितना ही मिलान कर सकते हो और बहुत सारी चीज़ों को, एक एक चीज़ को देख सकते हो। यदि आपको कंफ्यूज होना है तो, आपको किसी कंक्लूजन पे पहुंचना है तो एक आपको तरीका डेवलप करना पड़ता है। कुंडली में पाँच हजार बातें हैं जो आप देख सकते हो और एक ही कुंडली को आप पाँच साल तक एनालाइज कर सकते हो और कंफ्यूज हो सकते हो। तो जो टेक्निक मैं यहाँ पर यूज़ करता हूँ वो टेक्निक बहुत ही सटीक टेक्निक है, बिल्कुल यूज़ की हुई टेक्निक है, बहुत ज्ञानी लोगों ने बताई हुई टेक्निक्स हैं। तो इसके बियॉन्ड यदि आप कुछ समझते हो तो आप कर सकते हो, मगर मेरी ऐसी राय है कि इससे ज़्यादा आगे जाने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। इसमें कंप्लीट एनालिसिस हो जाता है दोनों ही कुंडलियों का। यहाँ पर मैं एनालाइज करूंगा फर्स्ट हाउस, सेकंड हाउस और एट्थ हाउस। गर्ल के इन हाउसेस को मैं बॉय की कुंडली में जाकर देखूंगा, बॉय के इन्हीं हाउसेस को मैं गर्ल की कुंडली में जाकर देखूंगा। फिर मैं Ashthakoota milan करूंगा। इसके बाद मैं दोनों की कुंडलियों में कौन से योग बन रहे हैं जो उनकी फाइनेंशियल स्टेटस को बताएंगे आगे चल के, क्योंकि फाइनेंसेस अच्छे होने चाहिए दोनों की, आपकी एक तरीके से मांगल्य होना चाहिए, दोनों का सुहाग या हस्बैंड की वाइफ आपकी ठीक से रहने चाहिए। ये सारी चीज़ें हमें देखने की ज़रूरत है। तो उन सभी चीज़ों को यहाँ पर देखूंगा मैं। तो सबसे पहले मैंने बॉय का फर्स्ट लॉर्ड देखा यहाँ पर, ये सेवन साइन है, उसका फर्स्ट लॉर्ड वीनस देखा तो गर्ल की कुंडली में अपने ही साइन में चला गया है और उसके साथ जुपिटर है, मरकरी है, हालांकि राहु और केतु भी एक्सिस है, मगर ये अपने साइन में है और दो शुभ ग्रह हैं, तो इसकी पोजीशन काफी अच्छी मानी जाएगी। केंद्र स्थान में चला गया, ये भी अच्छी पोजीशन है, किसी दू स्थान में नहीं गया, केवल वो सही स्थान पे भी चला जाता है तो वो काफी बेटर रहेगा। अब मैं गर्ल की कुंडली का, ये गर्ल की कुंडली है इधर, तो गर्ल की कुंडली का मैं अब यहां से ले लूंगा। वन साइन है तो वन साइन का जो लॉर्ड है मार्स, वो बॉय की कुंडली में टेंथ हाउस के अंदर चला गया है। यहाँ पे हालांकि ये नीच का हो रहा है तो नीच का हो रहा है, मगर फिर भी ये दिग्बली है, तो टेंथ हाउस में यदि मार्स नीच का भी हो जाए तो उसके दिग्बल की वजह से वो काफी स्ट्रेंथ रखता है। इसलिए टेंथ हाउस के अंदर ये कंसेप्ट है, जिन्हें नहीं पता है उन्हें मैं बता देता हूँ। टेंथ हाउस का यदि टेंथ साइन के टेंथ हाउस के अंदर यदि मार्स नीच का भी हो तो वो उच्च के मार्स जैसा ही बिहेव करता है। उसका रीजन यह है कि उसका दिग्बल इतना ज्यादा हो जाता है, उसका जो उच्च बल है वो कम होगा, मगर दिग्बल उसको मोर एंड लेस कंपनसेट कर देता है। इसलिए यहाँ पर यह काफी स्ट्रोंग है, वीक नहीं है, दिग्बली है। इसलिए गर्ल के भी लग्न लॉर्ड की स्थिति बॉय के कुंडली में काफी ठीक है। अब मैं बात करूंगा सेकंड लॉर्ड की। तो बॉय का सेकंड लॉर्ड है मार्स, एट साइन है, तो वो गर्ल की कुंडली के फोर्थ हाउस के अंदर चला गया, तो केंद्र स्थान के अंदर है वो। हालांकि ये डेबिलिटेटेड है तो उतना मैं इसको स्ट्रॉन्ग कंसीडर करके नहीं चलूंगा, उतना स्ट्रॉन्ग मैं नहीं मान रहा हूं यहाँ पर कि बॉय का सेकंड लॉर्ड गर्ल की कुंडली में फोर्थ हाउस में जा रहा है तो उसका प्लेसमेंट अच्छा है, केंद्र और त्रिकोण के स्थानों में प्लेसमेंट अच्छा होगा, मगर वो डेबिलिटेटेड है तो इसको मैं एवरेज कंसीडर करके चलूंगा या थोड़ा वीक ही मानकर चलूंगा। अब देखते हैं हम गर्ल का जो सेकंड लॉर्ड है, तो गर्ल का सेकंड लॉर्ड वीनस है, तो वो बॉय की कुंडली के केंद्र स्थान में जाकर बैठ गया है, सातवें भाव में जाकर बैठ गया है और उसे योग कारक उसका मित्र प्लेनेट सैटर्न देख रहा है। वैसे सैटर्न की दृष्टि अच्छी नहीं मानी जाती, मगर इस कुंडली के लिए वो योग कारक है और वीनस का मित्र भी है, तो इसको हम बहुत अच्छा मानकर चलेंगे। योग कारक होने की वजह से वो उसको एनहांस करेगा, उसके जो भी सिग्निफिकेशंस है उनको, और अपने साइन से ही यहाँ पर सैटर्न देख रहा है, तो इस कुंडली में काफी स्ट्रॉन्ग प्लेनेट देख रहा है, तो इस प्लेसमेंट को मैं थोड़ा बेटर कंसीडर करके चलूंगा। अब आ जाता है हमारा एट्थ हाउस का लॉर्ड। बॉय की कुंडली में एट्थ हाउस में टू साइन है, उसका लॉर्ड वीनस है, तो वो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। वीनस गर्ल की कुंडली के अंदर सेवन साइन में लिब्रा में अपनी राशि के अंदर है, दो शुभ ग्रहों के साथ है, मित्र ग्रह के साथ भी है, तो इसका प्लेसमेंट काफी अच्छा है, तो हम इसको अच्छा कंसिडर करके चलेंगे।
ये मंगल को रिप्रेजेंट करता है। गर्ल की कुंडली का एट्थ लॉर्ड मार्स, तो वो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। वो यहाँ पर आपका दिग्बली होकर बैठा है, वो सुहाग को रिप्रेजेंट करता है। एक्चुअली गर्ल के केस में एट्थ लॉर्ड सुहाग को रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ मार्स दिग्बली है, इसकी अच्छी पोजीशन है। तो ओवरऑल Bhav Milan में मैं एक तरीके से मान के चलूंगा, यदि मैं से हंड्रेड में से मार्क्स देने हो तो मैं सेवेंटी फाइव मार्क्स दूंगा, और सिक्सटी से ऊपर यदि मार्क्स मिलते हैं तो वो काफी अच्छा Bhav Milan जाता है। एवरेज सभी प्लेनेट एक या तो केंद्र स्थानों में है, तो सबसे बड़ी बात तो यह है वो सब एक दूसरे के केंद्र स्थानों में है, स्वयं की राशि में है, इस तरीके के कॉम्बिनेशंस हैं, तो वो काफी अच्छा माना जाएगा। तो ये मैंने Bhav Milan किया सबसे पहले। अब मैं बात करूंगा यहाँ पे मांगलिक दोष की। तो कन्या मेनली, हालांकि ये बॉय की कुंडली में भी चंद्रमा से देखते हैं तो मांगलिक दोष आ रहा है, चंद्रमा से आठवें भाव के अंदर मंगल बैठा हुआ है, मगर गर्ल की कुंडली में लग्न से चौथे भाव के अंदर मंगल बैठा हुआ है, तो यहाँ पर मांगलिक दोष है। लग्न से चंद्रमा का जो मांगलिक दोष होता है वो बहुत वीक होता है, उसको उतना स्ट्रोंग कंसीडर करके नहीं चलते। तो यहाँ पर मैं गर्ल की कुंडली के अंदर ये मांगलिक दोष के यहाँ पर चार परिहार बिल्कुल क्लियर कट नजर आ रहे हैं, वैसे और भी परिहार हैं। तो चार परिहार ये हैं कि जो भी एज पर जगत गुरु शंकराचार्य है, जो भी नेटिव उसकी कुंडली में यदि मांगलिक दोष है और उसकी एज 26 ईयर से ज़्यादा हो तो मांगलिक दोष पर उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। तो पहला मैंने यहाँ पर जो इसका परिहार लिया है, age of native is above 26। फिर मंगल यदि आपका नीच का हो जाए, वक्री हो जाए या कंबस्ट हो जाए, अस्त हो जाए, उस केसेस में भी मंगल दोष का परिहार हो जाता है। तो यहाँ पे मंगल नीच का हो गया है। तीसरा परिहार यह होता है कि जुपिटर या शुभ ग्रह केंद्र स्थानों में आकर बैठ जाए। तो इसकी कुंडली में तो देखिए जुपिटर भी केंद्र स्थान में है, शुक्र भी केंद्र स्थान में है, तभी भी मंगल दोष का परिहार हो जाता है। तो यह भी मंगल दोष का एक परिहार है। एक और मंगल दोष का परिहार होता है यदि शनि किसी की कुंडली के अंदर ग्यारहवें भाव के अंदर हो, राहु छठे भाव में हो, तो यहाँ पर शनि ग्यारहवें भाव में अपनी राशि में स्थित है, तो यह भी मंगल दोष का परिहार कर रहा है। तो चार मोटे मोटे बहुत स्ट्रॉन्ग मंगल दोष के इसके अंदर परिहार मुझे नजर आ रहे हैं साफ साफ। अब बॉय की कुंडली को यदि मैं देखता हूं तो मैं इसको चंद्रमा से ये मांगलिक है, तो फिर वही मंगल नीच का हो गया, तो वो उस तरीके से परिहार को रिप्रेजेंट कर रहा है। फिर यदि मैं चंद्रमा से देखता हूं तो यहाँ पर जुपिटर फिर केंद्र स्थान में आ गया, तो उस तरीके से भी परिहार हो रहा है। तो गर्ल और बॉय दोनों की कुंडली में मंगल दोष का परिहार है। और यदि हम देखें तो दोनों में सेम साइन के अंदर मंगल है, सेम साइन के अंदर दोनों के अंदर नीच का मंगल है, तो वो एक दूसरे के भी दोष को काट रहे हैं। लड़का और लड़की दोनों की सेम ही राशियों के अंदर, हालांकि भाव डिफरेंट है, पर भी वो सेम राशि में होने की वजह से भी एक दूसरे के मंगल दोष को काट रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि ये नीच का मंगल है इसकी कुंडली के अंदर। हालांकि ये मांगलिक ये ज्यादा स्ट्रोंग है, गर्ल ज्यादा स्ट्रोंग मांगलिक है, बॉय का मंगल दोष चंद्रमा से मंगल दोष को हम वैसे भी अवॉइड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा वेटेज देने की उसे ज़रूरत नहीं होती। फिर भी मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है कि मंगल दोष पूरी तरीके से खत्म है। अब ये इन दोनों की मैचिंग है, उसकी डिटेल्स है यहाँ पर, तो उसमें कोई डिस्कस करने का खास पॉइंट नहीं है। ये मैंने किसी मोबाइल ऐप से लिया है, आप भी फैमिलियर होंगे, मैं यहाँ पर नाम नहीं ले रहा हूँ, और मैंने उसको अलग से भी एनालाइज किया है। एक्चुअली यहाँ पर क्या होगा, गण जो सारे पॉइंट बहुत स्ट्रोंग है इन दोनों की कुंडलियों के अंदर। ओनली डिफरेंस यहाँ पर है केवल एक गंध दोष है, बाकी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। बकूट दोष नहीं है, इसलिए ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। मैं बकूट दोष को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूँ। नाड़ी दोष भी नहीं है और ओवरऑल पॉइंट 25.5 है, तो इसको बहुत अच्छी मैचिंग कहेंगे। मंगल दोष है तो उसका मैंने पहले से ही एक्सप्लेन कर दिया है। तो देखिए Ashthakoota milan में 24 से ज़्यादा पॉइंट बेस्ट माने जाते हैं। वैसे कितने भी ज़्यादा हों, मगर 18 से कम जनरली हम देखेंगे, यदि 18 से कम है तो और फैक्टर्स को कंसीडर करेंगे। मैं रूल आउट नहीं करता, 12 से भी ज़्यादा पॉइंट में मैं उसको देखकर अप्रूव कर देता हूँ, मगर यहाँ पर 24 से ज़्यादा है तो बहुत अच्छा है Ashthakoota milan. और ना ही बकूट दोष है ना ही नाड़ू नाड़ी दोष है, तो बाकी चीज़ों को उतना ज़्यादा कंसिडर करने की अब जरूरत नहीं है। और यहाँ पर राशि मैत्री भी है दोनों के अंदर, तो राशि मैत्री जब हो जाती है तो और भी कई सारे दोषों को आप अवॉइड कर सकते हो, उनका परिहार हो जाता है ज्यादातर दोषों का। तो ये Ashthakoota milan में बहुत अच्छी मैच मेकिंग इसके अंदर हो रही है। अब मैंने देखा दोनों की कुंडली के अंदर कौन कौन से योग बन रहे हैं, तो योग देखना जरूरी है क्योंकि आगे यदि अच्छे योग बन रहे हैं तो वो लाइफ में बहुत अच्छे रहते हैं। यहाँ पे मंगल दोष हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, और कालसर्प दोष दोनों के अंदर नहीं है, ना लड़के की कुंडली में है ना लड़की की कुंडली। अब लड़की की कुंडली में देखिए यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग बड़े बड़े योग हैं। मालव्य पंच महापुरुष योग है इसके अंदर, मालव्य पंच महापुरुष योग मैं बताता हूँ। देखिए मैं कुंडली यहाँ पे लेके भूल गया। तो मालव्य पंच महापुरुष योग कब होता है, यहाँ पर देखिए शुक्र अपनी राशि में केंद्र स्थान में है, तो ये पंच महापुरुष योग फॉर्म कर रहा है। इसके बाद हम देखते हैं, देखिए पंच महापुरुष योग हो गया यहाँ पर, तो ये काफी स्ट्रोंग होता है। सकट योग एक गरीबी देता है मगर बहुत ज्यादा स्ट्रगल देता है। आप ये कह सकते हो कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, उसके बाद आपको फल मिलेंगे। तो इसके अंदर सकट योग है, तो सकट योग है, मगर यहाँ पे देखिए और भी कई तरीके के योग आ रहे हैं। नीच भंग राजयोग है इस कुंडली के अंदर, धन योग भी बन रहे हैं कुंडली के अंदर, और केंद्रीय त्रिकोण राजयोग भी बन रहे हैं जिन्हें पाराशरी राजयोग बोलते हैं। लग्नादि योग बन रहा है, बहुत स्ट्रोंग योग, योग होता है, और बुधादित्य योग बन, बन रहा है, तो बुधादित्य योग तो ज्यादातर कुंडलियों के अंदर होता है। तो लग्नादि योग है और आपका लग्नादि योग बनता है एक्चुअली तो ये भी नेटिव की लाइफ को बिल्कुल बदल देता है। तो इसके अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग तीन योग है। एक तो मालव्य योग बहुत स्ट्रॉन्ग है, पाराशरी राजयोग बहुत स्ट्रॉन्ग है और लग्नादि योग बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो लड़की की कुंडली के अंदर ये तीन योग बड़े चमत्कारिक हैं। तो देखिए केंद्र त्रिकोण राजयोग किस तरीके से बन रहा है। ये केंद्र स्थान में यहाँ पर शुक्र है और उसके भाग्य स्थान का स्वामी उसके साथ नाइन्थ लॉर्ड यहाँ पर आकर कंजक्ट हो गया, फिफ्थ लॉर्ड भी आकर कंजक्ट हो गया, तो इससे स्ट्रॉन्ग कोई भी पाराशरी राजयोग बन नहीं सकता। तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग पाराशरी राजयोग हो गया। फिर लग्न से एक्चुअली छठे सातवें आठवें भाव में यदि तीन आपके बेनिफिक प्लेनेट हो तो लग्नादि योग बनता है। तो देखिए जुपिटर, मरकरी और वीनस तीनों यहाँ पे सातवें भाव में बन गए, तो एक तरीके का ये लग्नादि योग भी बन रहा है। तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग यहाँ पर तीन ये योग फॉर्म हो रहे हैं। और भी कई सारे योग हैं जिनको मैंने डिस्कस किया था यहाँ पर। अब हम बात करते हैं इसके अंदर लड़के की कुंडली या बॉय की कुंडली की बात करते हैं कि उनमें कौन कौन से योग बन रहे हैं। तो इसके अंदर एक विपरीत राजयोग बन रहा है, विपरीत और एक बहुत स्ट्रॉन्ग योग है इसके अंदर भी, गज केसरी योग। वो इंसान को नेम फेम पावर सब कुछ देता है गज केसरी योग। यहाँ पे भी पाराशरी राज योग है, अमला केती योग भी है, ये मैं एक्सप्लेन करूंगा अभी। तो बहुत स्ट्रॉन्ग योग है दोनों लड़की और लड़कों की कुंडली में। तो गजकेसरी योग है, देखिए लड़की की ये कुंडली है, तो गजकेसरी योग बनता है जब भी चंद्रमा और जुपिटर एक दूसरे से केंद्र स्थान में हो। तो हम देखते हैं तो चंद्रमा से जुपिटर दसवें भाव में और जुपिटर से चंद्रमा चौथे भाव में है, तो एक गजकेसरी योग है। तो गजकेसरी योग के अंदर और ये आपका यहाँ पे चंद्रमा जुपिटर की राशि में है, तो गजकेसरी योग, गज का मतलब हो गया हाथी और केसरी का मतलब शेर, लायन, तो दोनों की पावर देगा और वो उसको नेम फेम सब कुछ देता है। अब यहाँ पे क्या कोई पाराशरी योग बन रहा है क्या, केंद्रित त्रिकोण राजयोग वगैरह बन रहा है क्या इस कुंडली के अंदर, जैसे वहां पर हमने देखा था। तो केंद्रीय त्रिकोण राजयोग हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो वो मैंने एनालाइज ज्यादा किया नहीं था, तो अभी मैं यहाँ पर इसको ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा। तो मैंने यहाँ पर आपको सबसे पहले बताया। दूसरा यहाँ पर जो बहुत स्ट्रोंग एक योग बन रहा है, अब चंद्रमा देखिए, चंद्रमा से दसवें भाव में आपका एक शुभ ग्रह आकर बैठ गया। तो लग्न या चंद्रमा से दसवें भाव के अंदर जब शुभ ग्रह आकर बैठ जाए तब एक दूसरा योग बनता है जिसको अमला केती योग बोलते हैं। ये योग नेटिव की लाइफ में बहुत ज्यादा उसको सक्सेस दिलाते हैं। तो यहाँ पे देखिए अमला केती योग भी बन गया है। एक विपरीत राजयोग बन रहा है, वो भी मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो ये विपरीत राजयोग क्या होता है, देखिए ये सिक्स्थ लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में जाकर बैठ गया। तो छह आठ बारह के स्वामी यदि वो उन्हीं भावों के अंदर बैठ जाएं तो विपरीत राजयोग बनेगा। तो जुपिटर यहाँ पर ट्वेल्थ हाउस के अंदर आ गया, तो ये विपरीत राजयोग फॉर्म कर रहा है। तो in this way multiple type के यहाँ पर राजयोगा इस कुंडली के अंदर बनते हुए नजर आ रहे हैं। तो दोनों की कुंडली में धन योग भी है और बहुत स्ट्रॉन्ग राजयोग हैं जो बहुत रेयर हैं।
बहुत रेयर है, ध्यान रखना। जैसे यहाँ पर रेयर कौन सा राजयोग है, लग्नादि योग हर किसी की कुंडली में नहीं मिलता, यह रेयर है। ये भी एक योग है मालव्य पंच महापुरुष योग, ये भी बहुत स्ट्रॉन्ग योग होता है। ऐसे ही लड़के की कुंडली को यदि मैं देखता हूं तो इसके अंदर गज केसरी योग है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, अमल केती योग है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग है, और पाराशरी राजयोग तो स्ट्रॉन्ग दोनों की कुंडली में बनी रहे हैं। इसलिए मैं on the basis of all criteria मुझे कोई बहुत नेगेटिव फैक्टर्स नजर नहीं आए, दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे और ये बहुत ही बेहतरीन मैचिंग है। और इन लोगों को यदि मैचिंग के बेसिस पर यदि बाकी सारी बातें इनको एक दूसरे की पसंद आती हैं तो इनको बिल्कुल भी एक मिनट भी नहीं लगानी चाहिए और मैरिज के लिए एक दूसरे से एग्री कर जाना चाहिए। उम्मीद है आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। जैसा भी लगा होगा आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करिएगा। यदि चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। हमारा यहाँ पर ऑब्जेक्टिव सिखाना है, इसलिए ये वीडियो बनाया है, वरना मैं डायरेक्टली भी नेटिव को बता सकता था ये सारी बातें। धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री राम।